नमस्ते सभी फ्रेंड्स को, मैं हूँ संपा। आज का इस वीडियो में मैं दिखाऊंगी बहुत ही खूबसूरत एक बैग का Neck Design V शेप में। तो चलिए यहाँ पर देखिए मेन फैब्रिक और अस्तर लिया है। अस्तर को कटिंग करके पहले ही लिया है मैं, अभी किस मेजरमेंट से किया है वो मैं दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए जो लंबाई है साढ़े चौदह इंच है, रेडी हमें रखना है साढ़े तेरह तेरह इंच, यानी कि एक इंच हमने एक्स्ट्रा ले लिया है। और शोल्डर जो है साढ़े पाँच इंच लिया है थर्टी एट इंच के हिसाब से। और देखिए थर्टी एट इंच के हिसाब से जो है साढ़े नौ इंच छाती और डेढ़ इंच प्लस करके लिया है। कमर पे भी वही करना है, प्लस करना है, पीछे का टक्स का पकड़ के डेढ़ इंच सिलाई का मार्जिन लेना है। अब हमने जो पेपर कैनवास होते हैं वहाँ पर लिया है, देख सकते हैं पेपर कैनवास को डबल किया और लंबाई में कैनवास को जो है साढ़े बारह इंच लिया है। हमने नेक जो कट करें कट करेंगे ग्यारह इंच पर, लेकिन एक्स्ट्रा डेढ़ इंच रखा है, एक इंच भी रख सकता है। चौड़ाई पे साढ़े चार इंच लिया है। तो आप नेक कितने इंच पर कटिंग करेंगे तो देख सकते हैं शोल्डर के तरफ तीन इंच रख देना है और ढाई इंच पर हमने नेक कट करेंगे। तो अब देखिए तीन इंच पे हमने निशान करके लिया है, नीचे से साढ़े तीन इंच रखना है, वो अपनी मर्जी है, तीन या साढ़े तीन या चार इंच भी रख सकते हैं। तो आप देखिए फ्रेंड्स नीचे का जो बॉर्डर है वो बॉर्डर पौने तीन तीन इंच है, तो इस तरीक़ा से रखना है। थोड़ा सा बॉर्डर का आगे भी मतलब मैं साढ़े तीन इंच रखा है, सिलने के बाद तीन इंच रेडी होगा। तो ग्यारह इंच पर निशान कर लिया है। और अब देखिए कैनवास को साढ़े बारह इंच यहाँ पर लिया है, तो इसे डबल करके लेने का है। और देखिए अस्तर जो है इसका बीचों बीच रखना है एकदम, और प्रेस के मदद से इसे चिपका लेना है। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पर प्रेस कर लिया है, चिपक गया है और अभी डबल करके लिया है। अब मैं नेक का कटिंग किस तरीके से करूँगी वो मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पहले मैं क्या बोला था, तीन इंच जो है शोल्डर वो रखना है, ढाई इंच पर हम कटिंग करके करेंगे, मतलब रेडी चाहिए। तो आप देखिए इस तरीके से लाइन करके लेना है क्रॉस पे, नीचे से साढ़े तीन इंच और साइड से साढ़े ढाई इंच का। तो आप देखिए फिर साइड पे लूप लगेगा, लूप जब लगेगा ना तो लूप लगने के बाद नेक जो है थोड़ा सा और भी बढ़ जाएगा, तो इसीलिए हम आधा इंच एक्स्ट्रा और भी कटिंग करेंगे। फिर लूप लग, लग जाने के बाद वो आधा इंच आ जाएगा वापस, तो इसीलिए ढाई और आधा मतलब तीन इंच पर हमने नेक कट करेंगे। और पूरा टोटली वी शेप नहीं डालेंगे, थोड़ा सा शेप डाल देंगे। देखिए मैं किस तरीके से शेप डाला है, तो इसी तरीके से शेप डाल देने का है। और अब हम इसे कटिंग कर लेंगे।
तो अब देखिए फ्रेंड्स, इसको इस तरीके से होना चाहिए कटिंग। ये पहनने के बाद फैल जाएगा अपने आप। अब साइड का जो हिस्सा था कैनवास का, उसे इस तरीके से निकाल के देख सकते हैं, एक इंच या सवा इंच साइड पे रखना है और फिर निकाल लेना है, क्योंकि इसे हमें ज़रूरत नहीं है। आप रख भी सकते हैं या सफाई भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान से साइड का कटिंग करना है, कपड़ा ना कट हो इस तरीक़ा से। अब देखिए मेन फैब्रिक लिया है और मेन फैब्रिक के ऊपर इस अस्तर को रखना है। तो पलटी करके मैं एक बार दिखा देती हूँ मैं किस तरीके से रखा है। तो अब देख सकते हैं इस तरीके से कपड़े को रखना है, इसी तरीके से रखा है। देखिए सीधे बाजू के ऊपर जो अस्तर है इसे मैं उल्टा करके रखा। अब सीलने के बाद ये पीछे की तरफ चला जाएगा। पाव इंच रखते हुए हम इसे सील लेंगे, कॉर्नर पे थोड़ा सा ध्यान देंगे। और फिर नीचे का बॉर्डर का हिस्सा जो है ना, मतलब नीचे का जो हिस्सा है वहाँ पर भी पाव इंच के हिसाब से हम सील लेंगे, क्योंकि हम इसे भी पलट लेंगे एक बार। नीचे पट्टी लगाना चाहते हैं तो पट्टी भी लगा सकते हैं, अभी बॉर्डर है तो मैं पलट लेती हूँ। तो अब देखिए बीच का कट कर लेने का है, सेंटर का जगह पिन निकाल के। तो अब हम कहीं कहीं जगह अच्छा से कट लगा लेंगे। अब हम नीचे का जो जगह है ना, नीचे का जगह से इसको पलटना है। तो देखिए मैं किस तरीके से पलटेंगे, देखिए किस तरीके से मैं हाथ घुसा कर इसको उतना नीचे का जगह से, जो साढ़े तीन इंच का जगह था उतना जगह के अंदर से हम इसे पलट लेंगे। तो आप किनारा को सील लेंगे अच्छा से, या तो प्रेस के मदद से बिछा लेंगे। तो अभी मैं किनारा को एक बार बिल्कुल किनारे से सील लेती हूँ। अब हम नेक का जगह को भी इसी तरीके से सील लेंगे।
थोड़ा सा इसे एडजस्ट करना है क्योंकि अंदर कैनवास है तो इसीलिए थोड़ा सा एडजस्ट करके सिले, लेकिन सिलाई बहुत ही अच्छा से बैठ जाएगा क्योंकि अंदर कैनवास के वजह से ना नेक जो है बहुत ही बढ़िया तरीके से बनेगा। वापस घुमाकर दूसरी साइड पे करके लेना है। तो इसी तरीके से पूरे नेक को करके लेने का। अब हम उल्टा करके बाकी का जो जगह बचा है ना, तो बचा हुआ जगह को हम सील लेंगे। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पर सिलाई कर रही हूँ, पाव इंच रखते हुए हम इसे सील लेंगे। अब हम इसे छांट लेंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक को और दूसरी साइड का भी इसी तरीके से करके लेने का है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, ये नेक रेडी हो गया। अब हम लूप बनाएंगे। लूप बनाने के लिए डेढ़ इंच का कपड़ा लेने का है। तो इसे उल्टा से डबल करेंगे और साइड से सिल लेंगे। और कितना सिलाई करना है, लूप कितना बनाना है, पाव इंच लूप हमें रेडी चाहिए। मतलब पाव इंच रखने के बाद साइड से हमें सिल के लेना होगा। इस लूप ज़्यादा चौड़ा नहीं करने का है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, पाव इंच इतना होना चाहिए। तो अब हम धागा अंदर डाल के इसे जिस तरीके से पलटते हैं तो इसे पलट लेने का सुई धागा के मदद से। तो इस तरीक़े से थोड़ा ज़्यादा करके लूप बनाना होगा। तो आप देख सकते हैं एक एक लूप ना मैं यहाँ पर डेढ़ डेढ़ इंच का बनाऊंगी, डेढ़ डेढ़ इंच करके लूप बनाऊंगी। और लगभग यहाँ पर 25 से 30 लूप लगेगा, जितना बड़ा नेक है नेक के ऊपर डिपेंड होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इतना लूप हमें चाहिए तो बना के लेना है पट्टी। तो अब हम इसे दो डबल करेंगे और फिर किनारा पर लगाते जाएंगे। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि हर लूप के बीच में आधा इंच का डिस्टेंस होना चाहिए। तो इस तरीक़े से पूरे गले को हम रेडी करेंगे, थोड़ा सा ध्यान रखते हुए कि डिस्टेंस इक्वल होना ज़रूरी है।
तो आप देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल नीचे का पॉइंट तक हमने चला गया है। नीचे का पॉइंट से एक इंच ऊपर तलक हमें करना है, बिल्कुल पॉइंट पे जाना नहीं है। तो अभी दूसरे बाजू का भी करके लेना है। तो अब देख सकते हैं मैं किस तरीके से बना लिया है दोनों साइड का। और अब देखिए एक पतला वाला लेस लगा लेने का है। आप जाड़ा लेस भी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं पतला वाला लेस का इस्तेमाल कर रही हूँ। पॉइंट के जगह थोड़ा सा मोड़ के वापस घुमा के दूसरी साइड का करके लेने का है। तो आप देखिए फ्रेंड्स, लेस लगा के हो गया है। अब हम क्या करेंगे, लटकन बनाएंगे। लटकन बनाने के लिए डोरी जिस तरीके से बनाते हैं, इस डोरी को पहले ही बना के रखना है। और अब हम तीन बाई तीन इंच का एक कपड़ा लिया है डबल पे। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से कॉर्नर पर मैंने किया और एक कॉर्नर को कट करके लेने का, मतलब थोड़ा सा गोलाई देते हुए हम इसे कट कर लेंगे। लटकन या अपना मर्जी के मुताबिक बना सकते हैं, जो जिस तरीका का लटकन पसंद करते हैं इसी तरीका का लटकन बना सकते हो। यहाँ पर देखिए डबल कपड़ा है एक इंच पे, मतलब एक इंच पर डबल कपड़ा लिया है और इसे चून डाल देने का है, प्लेट डाल देंगे। तो आप देखिए इस कपड़े को एक किनारे पर लगाना है, एक कपड़ा लेना है और इसका किनारे पे देखिए मैं उल्टा करके किस तरीके से लगा रही हूँ, पूरे गोलाई पे लगा लेना है। पाव इंच रखते हुए हम इसे लगा लेंगे। अब हम उल्टा करके एक लेस लगा लेंगे इसके ऊपर इस तरीके से।
तो आप देखिए वापस इसे उल्टा करना है और दूसरा वाला जो कपड़ा है उसे रख कर वापस किनारे से सिल के लेना है पाव इंच रखते हुए। तो आप देखिए फ्रेंड्स, सिलाई छुप गया है और बाहर जो चुन्नट वाला कपड़ा है वो बाहर निकल के आ गया है। तो अभी किनारा सिल लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा अगर रहेगा तो बाहर निकला हुआ तो उसे थोड़ा थोड़ा छांट लेंगे और फिर डोरी जो बना हुआ रहेगा अब हम इसके अंदर डाल के मोड़ लेंगे और फिर उल्टा करके सिल लेंगे। तो इस तरीक़ा से दो लटकन हमें रेडी करके लेना है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, लटकन तो लगा लिया। अब हम लूप के अंदर से डालेंगे कैसे, एक सुई धागा लेंगे और उसका जो डोरी का जो किनारा है उस किनारे को बिल्कुल अच्छा से एकदम एकदम अच्छे से सील लेंगे और बारीक कर लेंगे, जैसे लूप के अंदर से अच्छा से जाए, इस तरीके से करके लेना है। तो देखिए मैं किस तरीके से डाल रही हूँ। सुई को उल्टा करके उल्टे तरफ से डाल देना है, बड़े आराम से जाएगा, एक एक लूप पे डाल देना है। तो इसी तरीके से देखिए डाल के पूरे दोनों साइड का करके लेना है। तो अब हम पूरा कर लिया है। अब देखिए लटकन जो है नीचे तरफ चला गया है नीचे। अब इस जगह पर लटकन को वहाँ पर बांध के ले भी सकते हैं। देखिए इस जगह पे लटकन को बांध के नीचे की तरफ लटका सकते हो। और एक तरीका है, ये एक तरीका है। दूसरा तरीका जो है इस लटकन को खोलने का है और वहाँ पर देखिए एक बार सील के लेने का है। देखिए वी के जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट पर दोनों साइड का जो लटकन है ना वहाँ पर उसे सील के लेना है एक बार। दूसरी बार देखिए और एक बार बोच इस तरीके से बनाते हैं उसी तरीके से देखिए ऐसा करके वापस एक बार सील के लेना है। तो उससे क्या होगा, लटकन छोटा हो जाएगा। हम इसे परमानेंट वहाँ पर सेट कर लेंगे, ये भी कर सकते हैं।
तो इस तरीक़ा से कर लेने का और सेंटर पे एक बटन लगा लेने का है। और फिर पीछे का जो टक्स होता है, अब इस वक्त इस टक्स को लगा लेंगे। तो इसी तरीके से रेडी करके लेना है। आप देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से बन चुका है। तो अगर कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आशा करती हूँ कि समझाने का तरीका पसंद आया होगा।